सो, आज की इस video में हम देखने वाले हैं कि अपने आधार कार्ड में घर बैठे अपने मोबाइल या कंप्यूटर से आप अपने आधार कार्ड के एड्रेस को कैसे चेंज कर सकते हैं। और ये तब की जाती है इन केस अगर आपके आधार कार्ड में एड्रेस जो है वो गलत है या फिर आप किसी नए पते पर शिफ्ट हुए हुए हैं, तब आपको उस कंडीशन में एड्रेस चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए हम इस video में हम देखेंगे कि आधार कार्ड की जो एड्रेस है वो हम घर बैठे कैसे चेंज कर सकते हैं। सो, आधार का एड्रेस चेंज करने के लिए आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है और वहाँ टाइप करना है माई आधार, उसके बाद एंटर। उसके बाद माई आधार का आपको फर्स्ट लिंक मिल जाएगा, इसके ऊपर में आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको माई आधार का यहाँ ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके अंदर आपको update demographic date and check status के ऊपर में आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके पास देखिए इतने सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जहाँ पर document update, download Aadhaar, E I D, Aadhaar number, verify email, mobile number, ये सारा चीज़, वी I D generate, ये सारे चीज़ आप अपडेट कर सकते हैं। बट लेकिन हम अभी एड्रेस अपडेट करेंगे तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली यहाँ लॉगिन करना होगा। लॉगिन के ऊपर में आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको वो आधार नंबर एंटर कर लेना है जो आपका पुराना आधार कार्ड में नंबर दिया हुआ है, क्योंकि नंबर आपका सेम रहेगा जो भी एड्रेस चेंज होगा, तो आपको पुराना वाला ही नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर लेना। उसके बाद ये कैप्चा को यहाँ पर हम फिल करेंगे और लॉगिन विथ ओटीपी के ऊपर हम क्लिक करेंगे। सो, उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल के ऊपर में ओटीपी जाएगा, ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर लेना है। ओटीपी हमने एंटर कर लिया है, उसके बाद लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे। सो, अब हम अपने आधार कार्ड के पेज में लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर हमें एड्रेस अपडेट, ये जो आपको फोर्थ नंबर पे दिख रहा है, एड्रेस अपडेट के ऊपर में आपको क्लिक करना है। सो, आपको अपडेट आधार ऑनलाइन के ऊपर में क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद इस पेज को चेक करके आप प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऊपर में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके पास एड्रेस का नो लिमिट, मतलब आप जितनी बार चाहें एड्रेस को आप बदल सकते हैं। यहाँ पर आपका नेम जो दो बार आप हमारे पास लेफ्ट है, दो बार हम चेंज कर सकते हैं अगर करेक्शन करना हो तो। डेट ऑफ बर्थ आप नहीं चेंज कर सकते, जेंडर आप नहीं चेंज कर सकते हैं। एड्रेस में है वो आप बहुत जितनी बार आप चाहो वो चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो एड्रेस के ऊपर में हम क्लिक करेंगे और प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऊपर में हम क्लिक करेंगे। सो, अब हम करंट डिटेल्स में आ गए। जो हमारा आधार कार्ड पे एड्रेस अभी करंट में हमारे पास अभी मौजूद है, जिसे हमें बदलना चाहते हैं, हम बदलना चाहते हैं, वो यहाँ पर एड्रेस आपके सामने आ जाता है। सो, ये बोलता है कि आप ये एड्रेस आपका वर्तमान में है, आप क्या चेंजेस करना चाहते हो, उसके लिए हम स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे। नीचे जाएंगे तो डिटेल्स टू बी अपडेटेड की यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर केयर ऑफ लिखा हुआ है। केयर ऑफ के अंदर में आप सन ऑफ और अपने पिताजी का नाम लगा सकते हैं। और अगर आप कोई महिला हैं और शादीशुदा हैं तो यहाँ पर आपको हस्बैंड का नाम यहाँ पर देना ज़रूरी होगा। सो, हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे सन ऑफ रामप्रयाग सिंह, और यहाँ पर हम एंटर करेंगे। जैसे ही एंटर करेंगे सो यहाँ पर ऑटोमेटिक ये क्या हो जाएगा, नाम जो है यहाँ पर हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। इन केस अगर आपका जो नाम है वो हिंदी में करेक्ट नहीं आता, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम तो करेक्ट आया बट लेकिन सन ऑफ जो है वो सही नहीं आया, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर मैं एक शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ। यहाँ से भी आप इसे हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर एक गूगल ट्रांसलेट के नाम से आता है हिंदी टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग के ऊपर में एंटर करेंगे तो ये एक बॉक्स ओपन हो जाएगा जहाँ पर आप इंग्लिश में लिखेंगे और वो हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। सो आपको हिंदी टाइपिंग करने की झंझट नहीं रखनी होगी। यहाँ पर आप इजीली नॉर्मल इंग्लिश में आप लिखोगे वो ऑटोमेटिक हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो इंग्लिश में टाइप किया और वो हिंदी में हो गया। अब हम इसे सिंपली कॉपी करेंगे यहाँ से कंट्रोल सी से, और उसके बाद यहाँ जाएंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे पेस्ट कर देंगे। सॉरी, ये सिलेक्ट नहीं हुआ पूरा, इसे हम सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल भी कर देंगे। सो यहाँ पर ये हमारा जो है नाम ऐड हो गया। अब यहाँ पर आप एड्रेस यहाँ पर टाइप करेंगे, अपार्टमेंट, विलेज लिखना है विलेज लिख दीजिए, स्ट्रीट, रोड लेन और एरिया, लोकेलिटी, सेक्टर, जो भी आपका नियर बाई में एरिया है वो क्षेत्र, इलाका, कौन से सेक्टर में आप आते हो, लैंडमार्क आपके घर या गांव जो भी कस्बा है उसका लैंडमार्क क्या है, सीमा चिन्ह, ये सारा चीज़ आपका देना पड़ेगा, पिन कोड और स्टेट, राज्य, डिस्ट्रिक्ट, ये सारा चीज़ आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो चलिए हम जल्दी से ये एड्रेस एंटर कर लेते हैं। सो गाइस, हमने जो अपनी डिटेल्स है वो सारे के सारे यहाँ पर फिलअप कर ली, एड्रेस और पिन कोड और जितनी भी लोकेशन थी वो सारा हमने यहाँ पर फिलअप कर लिया। अब आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होगी, तो हम यहाँ मैनुअल वाले डॉक्यूमेंट के ऊपर में क्लिक करेंगे और उसके बाद सिलेक्ट वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के ऊपर में हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं कि आप एड्रेस चेंज करने के लिए कि नहीं इसमें से किसी एक आईडी प्रूफ या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल है मेरे पास तो मैं इसे सिलेक्ट कर लूँगा इलेक्ट्रिसिटी बिल, और आप यहाँ पर इंडियन पासपोर्ट, किसान फोटो पासबुक, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट और बहुत सारे चीज़, ये सारी चीज़ें जो भी आप अपलोड कर सकते हो आधार कार्ड की एड्रेस चेंज करवाने के लिए, किसी एक डॉक्यूमेंट की आपको जरूरत पड़ेगी। सो मैं इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद ओके पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से पूछ रहा है कि आपकी जो डॉक्यूमेंट है वो कहाँ पे है। व्यू डिटेल्स के ऊपर में हम क्लिक करेंगे, कंटिन्यू टू अपलोड, और हम जहाँ पर भी ये फाइल जो सेव है हम वहाँ चले जाएंगे और ठीक है दिस पीसी में हम जाएंगे जहाँ पर भी अपना हमारी जो सेव है। और सो हमने अपनी इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है यहाँ पर अपलोड कर दी और यहाँ पर आप देख सकते हैं वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पर आप देखोगे तो आपकी जो बिल है वो डिटेल्स आपको यहाँ पर दिख रही हुई छोटी सी साइज़ में। नीचे आएंगे, स्क्रॉल करेंगे और उसके बाद आप एक बार चेक कर लेंगे अभी कोई भी आपको चेंजेस करनी है कि नहीं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ये स्पेशल कैरेक्टर मैंने जो लगाया हुआ इसे हमें नहीं लगाना है, सो हमने इसे हटा दिया, ठीक है। उसके बाद हम नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आप यहाँ पर आके एक बार नेक्स्ट के ऊपर में आप क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पर आपको चेक कर लेना है, कोई भी प्रॉब्लम तो नहीं है, जो भी आपने एड्रेस दिया है वो करेक्ट है या नहीं। आ, मैं यहाँ पर चेक कर लिया, बिल्कुल करेक्ट है। और उसके बाद यहाँ पर चेक मार्क करेंगे और एग्री पे हम क्लिक करके डिक्लेरेशन अपना देंगे कि हाँ बिल्कुल सही है। उसके बाद क्लोज और उसके बाद हम नेक्स्ट के ऊपर में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें एक पेमेंट करनी होगी, I R Y confirm के ऊपर में हम क्लिक करेंगे और रोजर पे के थ्रू हम पेमेंट करेंगे। मेक पेमेंट के ऊपर में हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको बहुत सारे पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, नेट बैंकिंग और यूपीआई कार्ड, बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर पचास रुपये का आपको एक छोटा सा पेमेंट लगेगा। आपको यहाँ पर क्यूआर कोड भी दिया गया है। सो मैं क्यूआर कोड के थ्रू मैं डायरेक्ट पेमेंट कर लूँगा। मैं अपना गूगल पे ओपन करूँगा और जल्दी से गूगल पे से ही पेमेंट मैं कर लूँगा। स्कैनर खोलेंगे और ये स्कैनर पे हम क्लिक करेंगे और सो पेमेंट हमारी डन हो चुकी है। और जस्ट ए मिनट, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक ये पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुल यहाँ पर हो चुकी है। अब ये वेट करना है जब तक ये पेज को रीडायरेक्ट नहीं कर दे। ये पेज आपका रीडायरेक्ट हो रहा है और आपको जो नॉलेजमेंट स्लिप है वो डाउनलोड करने का आपको यहाँ पर मिल जाता है। डाउनलोड नॉलेजमेंट स्लिप, इसके ऊपर में हम क्लिक करेंगे। जो पेज हमारा डाउनलोड हो चुका है इसके ऊपर में हम क्लिक करेंगे और ये हमारा डाउनलोडमेंट जो नॉलेजमेंट स्लिप है वो यहाँ पर हमें आ, मिल चुका है। सो, हमारा जो पुराना नाम था, सॉरी हमारा जो पुराना एड्रेस था इस साइड में आपको देखने को मिल जाएगा और अभी जो करंट हमने जो चेंज किया है वो हमारा इस साइड में आपको देखने को मिल जाएगा। दो से तीन दिन के बाद ये अपना जो एड्रेस है वो अपडेट हो जाएगा, तो आप ये ऑनलाइन चेक भी कर सकते हो। चेक कैसे करना है आपको मैं दिखा देता हूँ। कोई भी प्रक्रिया आपको कुछ ज़्यादा उसमें नहीं है। माई आधार के ऊपर में डैशबोर्ड के ऊपर में आप दोबारा से जाएंगे और डैशबोर्ड पे जाने के बाद नीचे जब स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर आधार अपडेट के ऊपर में आप देखेंगे वेरिफिकेशन स्टेज के ऊपर में अभी ये वर्क में चल रहा है। तो यहाँ नीचे इस एरो के ऊपर में हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्राफ्ट स्टेज कंप्लीट है, पेमेंट स्टेज भी कंप्लीट है, वेरिफिकेशन स्टेज पे ये अभी कंप्लीट होना बाकी है। सो जो हमने डॉक्यूमेंट दिया है उसके ज़रिए ये लोग मैच करेंगे जो हमने एड्रेस दिया है वो करेक्ट है या नहीं। सो एक दो दिन के अंदर में क्या होगा कि हमारे जो ये आधार कार्ड है ये जो एड्रेस है वो अपडेट हो जाएगा। आप यहाँ से आप चाहो तो ये डाउनलोड भी कर सकते हो या फिर अगर आप इसे प्रिंट आउट लेना चाहते हो तो नियर कोई भी आप जो भी गवर्नमेंट का प्रिंट आउट करने का सर्विस सेंटर होता है, जो सर्विस होता है, वहाँ पर आप जा सकते हो, यहाँ पर भी आप आके डाउनलोड कर सकते हो। सो अगर यहाँ से भी डाउनलोड अगर आपको करना है तो यहाँ से आप क्या करोगे, ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड के ऊपर में आप क्लिक करोगे तो यहाँ से जो आपका पीवीसी कार्ड है वो प्लास्टिक के जो कार्ड है वो बन के आपके घर पर जहाँ पर भी आपका एड्रेस है, जो भी आपने एड्रेस दिया हुआ है वहाँ पर वो डिलीवर हो जाएगी। तो इस तरह हम अपने आधार की जो एड्रेस है वो घर बैठे ही बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से या लैपटॉप से चेंज कर सकते हैं। बशर्ते आपकी जो डॉक्यूमेंट हो वो करेक्ट होनी चाहिए, कोई भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए।